हाय फ्रेंड्स, multitech के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। मैं विवेक आज सीसीटीवी के कोर्स के बारे में ये बताने वाला हूं कि हमारे यहाँ सीसीटीवी के कोर्स में क्या-क्या कराया जाता है। तो multitech में क्या ऐसी खासियत है जिसमें आपको सीसीटीवी का कोर्स ज्वाइन करना चाहिए। तो सबसे पहले हमारे यहाँ जो सीसीटीवी की क्लास स्टार्ट होती है वो बेसिक से स्टार्ट होती है। बेसिक का मतलब कि अगर कोई स्टूडेंट हमारे यहाँ आता है सीसीटीवी का क्लास करने और उसको ये नहीं मालूम है कि सीसीटीवी का फुल फॉर्म क्या होता है, तो हम वहां से स्टार्ट करते हैं सीसीटीवी के फुल फॉर्म से, क्योंकि बहुत लोग सीसीटीवी जानते हैं लेकिन सीसीटीवी का जो फुल फॉर्म होता है वो उनको नहीं पता होता है। तो हम सीसीटीवी के फुल फॉर्म से लेके उसके बाद हम आगे आते हैं कैमरे पे। पहला जो टॉपिक होता है वो हमारा सीसीटीवी कैमरे का, क्योंकि सीसीटीवी के फील्ड में जो मेन रोल होता है वो कैमरे का होता है। तो कैमरे कितने टाइप्स के होते हैं, डिजाइन के अकॉर्डिंग कितने टाइप्स के होते हैं, उनके अंदर फीचर्स कैसे कैसे होते हैं, टेक्नोलॉजी के अकॉर्डिंग कैमरे कैसे होते हैं, तो वो सारा जो पहली क्लास का टॉपिक होगा वो हमारा कैमरे के अकॉर्डिंग होगा। जैसे डिजाइन के अनुसार कैमरे अलग आते हैं। जैसे आप देखोगे डोम कैमरा, डोम कैमरा जो होता है वो वाइड एंगल को कवर करने के लिए होता है। ऐसा एरिया जहां पर विड्थ ज्यादा कवर करना हो और डिस्टेंस कम कवर करना हो तो वो डिजाइन पे डिपेंड करता है। उसी तरह एक बुलेट कैमरा जो कि लंबा टाइप का होता है, ये कैमरा जो है लंबाई को ज्यादा कवर करता है, विड्थ को कम कवर करता है। इसका मतलब कि कैमरे भी जो आते हैं वो डिजाइन के अनुसार उनके अंदर फीचर्स भी होते हैं। तो डिजाइन के अनुसार कौन सा कैमरा कहाँ यूज होता है, कितने दूरी पे यूज होता है, वो सारा टॉपिक हमारा पहले कैमरे पे चलता है। उसके बाद कैमरे की टेक्नोलॉजी पे आते हैं। जैसे आजकल एचडी कैमरा है, आईपी कैमरा है और वायरलेस कैमरा, ये तीन टेक्नोलॉजी के कैमरा मार्केट में अवेलेबल है। जिसमें जो पुराना कैमरा हो गया वो एचडी कैमरा हो गया, जिसको हम लोग डिजिटल कैमरा बोलते हैं, और लेटेस्ट में जो कैमरा चल रहे हैं वो हमारा आईपी कैमरा। तो एचडी कैमरा आईपी कैमरा में क्या अंतर है, उनके फीचर्स में क्या अंतर है, कहाँ हमें एचडी कैमरा यूज करना चाहिए, कहाँ हमें आईपी कैमरा यूज करना चाहिए, किस बजट में लगाना हो तो किस कैमरे के साथ जाना चाहिए, वो सारा चीज जो है हम कैमरे के टॉपिक में बताते हैं। उसके बाद ये सारा चीज कैमरे के बारे में हो जाता है, तो उसके बाद आते हैं हम कैमरे के पार्ट्स के बारे में। कैमरे के अंदर कौन-कौन से पार्ट्स लगे होते हैं, क्योंकि कैमरे के अंदर तीन चार पांच टाइप के पार्ट्स होते हैं जिनके रिलेटेड बहुत सारी परेशानी आती है। तो किस पार्ट से क्या परेशानी आती है, कैमरे को असेंबलिंग डिसेंबलिंग पार्ट्स को लगाना, निकालना, बदलना, ये सब हमारा शुरू में बताया जाता है। कैमरे के डिजाइन टाइप्स टेक्नोलॉजी बताने के बाद हम आते हैं डीवीआर, एनवीआर और एक्सवीआर पर, क्योंकि सीसीटीवी का इंपॉर्टेंस तभी है जब हम उसमें रिकॉर्डिंग करेंगे, और रिकॉर्डिंग करने के लिए डिवाइस यूज की जाती है वो होती है DVR, NVR, XVR. DVR, NVR, XVR में क्या अंतर है, कौन सा कहाँ यूज होता है, उसके अंदर खासियत क्या है, वो हमारा दूसरा टॉपिक चलता है, जिसमें आपको पता होगा कि सॉफ्टवेयर के थ्रू सारा काम होता है। जैसे मान लीजिए आजकल कैमरे में बहुत सारे सॉफ्टवेयर आ गए हैं, जैसे ह्यूमन डिटेक्शन। अगर मान लीजिए कैमरा कहीं लगा हुआ है और वहां पर ह्यूमन का कोई मोशन होता है, आदमी का, मतलब जानवर उनवर हो रहे हैं वो तो अलग है, अगर मोशन ह्यूमन का होता है तो वो भी उसको डिटेक्ट कर लेगा। फेस रिकॉग्नाइज कैमरे आ रहे हैं तो वो सब डीवीआर एनवीआर के सॉफ्टवेयर पे डिपेंड करते हैं। वो तो सेटिंग कैसे करते हैं, कैसे स्टोरेज मैनेज करने की सेटिंग करते हैं, कैसे कैमरे के अंदर जाके सेटिंग करते हैं, वो सब हम डीवीआर एनवीआर से एक्सेस करते हैं। तो जो पूरा सॉफ्टवेयर है वो हम डीवीआर एनवीआर एक्सवीआर का सॉफ्टवेयर दूसरे टॉपिक बताते हैं। जैसे जितने भी ब्रांडेड है, ब्रांड है, जैसे हिकविजन हो गया, सीबी प्लस हो गया, आपका चाइनीज हो गया, दहुआ हो गया, सैमसंग हो गया, सोनी हो गया, ये जितने भी डीवीआर एनवीआर हैं कंपनी के, सबके सॉफ्टवेयर का प्रैक्टिस हमारे यहाँ दूसरे स्टेज पे करवाया जाता है, दूसरे टॉपिक में करवाया जाता है। उसके बाद तीसरा जो टॉपिक स्टार्ट होता है वो होता है पावर सप्लाई का। सीसीटीवी फील्ड में जो सबसे मेन टॉपिक है वो है पावर सप्लाई का, क्योंकि जो प्रॉब्लम आते हैं 90% प्रॉब्लम जो आते हैं वो पावर सप्लाई से रिलेटेड आते हैं। जैसे कैमरे चल रहे हैं, पता चल रहा है कि 15 कैमरे चल रहे हैं, दो पे वीडियो आना बंद हो गया, दो पे ब्लर आ रहा है, मान लीजिए दो पे फीचर्स जो है धुंधला धुंधला टाइप का आ रहा है, तो ये सब रिलेटेड जो प्रॉब्लम होते हैं वो ज़्यादातर पावर सप्लाई से होते हैं। तो हमें कैसे क्या चेक करना है, कितने कैमरे के लिए कितने एम्पियर का पावर सप्लाई यूज करना है, एक पावर सप्लाई के यूज हम कितने डिस्टेंस तक कर सकते हैं, ये सारा चीज जो है हम पावर सप्लाई के रिलेटेड बताते हैं। उसके बाद चौथा जो ऑप्शन आता है वो हमारा केबल का आता है। सबसे मेन रोल केबल। एचडी कैमरे के लिए अलग अलग केबल यूज होते हैं, आईपी कैमरे के लिए अलग केबल कनेक्टर यूज होते हैं। अगर मान लीजिए कहीं हम साइट पे गए और वहां अंडरग्राउंड वायरिंग करना हो तो उसके लिए अलग केबल यूज होगा, बाहर से वायरिंग करना तो उसके लिए अलग केबल यूज होगा। केबल की क्वालिटी कैसे पहचानेंगे, कौन सा केबल कितने मीटर तक यूज कर सकते हैं, अगर दूरी हो गई तो उसको हम एक्सटेंड करने के लिए कौन सा डिवाइस यूज करेंगे, केबल से रिलेटेड क्या क्या प्रॉब्लम आता है उसको कैसे सूट आउट करेंगे, फाइंड करेंगे, ये सब हमारा केबल पे चलता है। चौथा टॉपिक केबल का। केबल के बाद जो हमारा अगला टॉपिक स्टार्ट होता है वो होता है स्टोरेज डिवाइस। ये भी एक सीसीटीवी फील्ड में मेन रोल होता है स्टोरेज डिवाइस का, और स्टोरेज डिवाइस में हार्ड डिस्क यूज होता है। लेकिन बहुत सारे लोगों को नहीं पता होता है, वो लोग जो नॉर्मल हार्ड डिस्क होता है जो डेस्कटॉप लैपटॉप में यूज होता है, लोग वो वाला हार्ड डिस्क यूज कर लेते हैं। लेकिन वो जो हार्ड डिस्क है वो 24 इंटू सेवन आवर्स के लिए नहीं बने होते हैं, जबकि हमारे सीसीटीवी फील्ड में अगर हार्ड डिस्क लगा दिया गया तो लगभग सालों सालों तक रिकॉर्डिंग करता रहता है। तो हमारे सीसीटीवी फील्ड में कौन सा हार्ड डिस्क लगता है, कैसे पहचान करेंगे, हार्ड डिस्क से रिलेटेड क्या क्या प्रॉब्लम आता है, उसको सूट आउट कैसे करते हैं, ये सारा चीज टॉपिक चलेगा हमारा पांचवें पे स्टोरेज डिवाइस में। जैसे कभी-कभी होता है कि स्टोरेज बीच में स्किप हो जा रहा है, कभी-कभी हार्ड डिस्क डिटेक्ट कर रहा है, कभी-कभी नो हार्ड डिस्क लिख दे रहा है, तो ये किस चीज से रिलेटेड प्रॉब्लम है, कैसे इसको सही करेंगे, ये टॉपिक हमारा चलेगा हार्ड डिस्क पे। उसके बाद अगर किसी साइट पे जा रहे हैं, मान लीजिए 32 कैमरे लगाने हो, 60 कैमरे लगाने हो, और वहां का जो ऑनर है वो कह रहा है कि हमें 3 महीने की रिकॉर्डिंग रखनी है, 2 महीने की रिकॉर्डिंग रखनी है, तो हम कैलकुलेट कैसे करेंगे कि कितने का हार्ड डिस्क लगाएं, कितने स्टोरेज का हार्ड डिस्क लगाएं कि इनके यहाँ 2 महीने 3 महीने का स्टोरेज अवेलेबल हो जाए। अगर हमने कोई हार्ड डिस्क लगा दिया, कमिटमेंट कर दे कि 3 महीने का चलेगा और वो 2 ही महीने में फुल हो जा रहा है, तो क्या ऐसा सेटिंग करेंगे कि वो आपका 3 महीने तक का स्टोरेज कर ले। तो ये सब स्टोरेज डिवाइस से रिलेटेड जो प्रॉब्लम है वो हमारा पांचवें टॉपिक पे बताया जाता है। छठे टॉपिक में आते हैं नेटवर्किंग।
आजकल सीसीटीवी का जो मेन रोल है वो नेटवर्किंग पे डिपेंड हो गया है, क्योंकि हम घर ऑफिस कहीं दूर रहते हैं और एक जगह बैठ के हर जगह का मॉनिटरिंग कर लेते हैं अपने मोबाइल पे, अपने लैपटॉप पे। वो तभी पॉसिबल है जब हमें नेटवर्किंग करेंगे तब। और आजकल तो आईपी कैमरा यूज होने लगा जो कि पूरा नेटवर्किंग बेस है, पूरा नेटवर्किंग बेस। तो नेटवर्किंग में आईपी कॉन्फ़िगर करना, आईपी सेटिंग करना, राउटर से कनेक्ट करना, राउटर को कैसे हम एक्टिव करते हैं, राउटर के अंदर जाके कैसे अपने डीवीआर एनवीआर को सेट करते हैं, उसके बाद अपने डीवीआर एनवीआर को कैसे ऑनलाइन करते हैं, कैसे मोबाइल पे देखते हैं। यहाँ तक कि बहुत सारे प्रॉब्लम भी आती है कि एक हमने अपने मोबाइल पे ऐड कर लिया, दूसरा कोई उसको ऐड करना चाहता है तो ऐड नहीं होता है, उसके लिए क्या सर्वर से जुड़ के सेटिंग करनी पड़ती है, वो सारा चीज़ हम नेटवर्किंग में सीखते हैं। यहाँ तक कि डीवीआर एनवीआर या आईपी कैमरे के पासवर्ड अगर हम भूल जाते हैं तो उसको रीसेट करने के लिए भी हमें नेटवर्किंग के थ्रू ही रीसेट करना होता है। तो वो सारी चीज जो है हम नेटवर्किंग में सीखते हैं। और इतना टॉपिक बताने के बाद हम लास्ट में आते हैं फॉल्ट फाइंडिंग पे, कि सीसीटीवी फील्ड में किस डिवाइस से क्या रिलेटेड प्रॉब्लम आता है, उसको हम कैसे फाइंड करते हैं। यहाँ पर प्रॉब्लम डाल के उसको सूट आउट करना तक बताया जाता है। और इतना हो जाने के बाद आपकी दो तीन दिन की क्लास एक्स्ट्रा भी चलती है कि आपको अगर कोई डाउट है तो उसको आप क्लियर कर सकते हैं। और इतना करने के बाद अगर आप फील्ड में कोई काम जॉब करने स्टार्ट करने जा रहे हैं और थोड़ी सी प्रॉब्लम अगर फेस कर रहे हैं तो हम लोग का लाइफ टाइम सपोर्ट भी मिलता है। व्हाट्सएप ग्रुप के थ्रू, कॉलिंग के थ्रू हम लोग लाइफ टाइम सपोर्ट भी देते हैं। तो अभी हम शॉर्ट में ही बताए हैं, जबकि हमारे यहाँ कोर्स में बहुत सारी चीज़ें सीसीटीवी में चलती है, बेसिक से एडवांस लेवल पे। तो अगर आप सीसीटीवी में इंटरेस्टेड हैं तो एक बार multitech जरूर ज्वाइन करिए। ऐसे ही वीडियो के साथ हम आएंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।